तो देखिए यह आज हमने बनाई है पनीर हैदराबादी एकदम रेस्टोरेंट स्टैल तो एक बार घर पे बनाई है इसको पराठे से चपाती से बहुत ही टेस्टी लगती है तो चलिए बनाते हैं पनीर हैदराबादी तो देखिए हैदराबादी पनीर बनाने के लिए यह हमने कुछ मसाले लिए हैं यह चार प्याज है मीडियम साइज का एक टमाटर है लेसून है अद्रक है और हरी मिर्ची ह और यह तेजग पत्ता है एक दालचीने का टुकडा है जीरा है यह पनीर है 200 ग्राम और यहांพर देखे यह पालक है और यह धनिया तो यह एक कटोरी तो देखें गैस पेक कड़ाई रखें और इसमें तेल डाला है तो देखते हैं तेल अपना गरम हो गया है अब इसी में अब गरम तिल में ही यह पनीर डाल के थोड़े बड़े बड़े तुकड़े काटके और थोड़ा सा फ्राइ कर लेंगे और इसको फ्राइ करने के बार थोड़े से नमक के पानी में डाल के रख देंगे तो यह नहीं होगा तो देखें इसको ऐसे ही थोड़ा पलटके और अच्छे से थोड़ा गुण Daegya यहह करेंगे नहीं करेंके प्राई कर लेंगे तो देखिए यह प्राई हो गया है बस इसकों लोगा निकाल लेंगे और ग्रैस का फ्रेम बंद कर देंगे कर देखिए तो देखिए उसी खड़ाई में तेल गराम है अब उसी में हम लोग यह जीरा लिया था यह और दाल चीनी का टुकड़ा और तेज पत्ता अगर आप चाहें तो पीस के डाले नहीं तो आप मसाले के साथ खड़ा भी डाल सकते हम इसको पीसेंगे इसको थोड़ा फ्राई कर लेंगे जीरा हमारा तरग जाए अब इसमें हम लोग यह जो चार प्याज लिया था यह अधरक दो मिर्ची और लैसूज यह सब डालके अप्षे से प्राई कर देंगे इसको पीसना है इसके प्राई हो गया इसमें हम लोग यह एक टमाटा लिये थे यह भी डाल देंगे अब इसको भी अप्षे से अब इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे आजर संबर इतना नमक डाल देंगे और तमाटा को गल देंगे तो देखिए टमाटा भी हल्का गल गया है अब इसमें पालक काटके रखा था और धनिया यह भी डाल देंगे अगर आप ऐसे फ्राई नकरना चाहें तो पालक को बॉइल करके और धनिया को डारिकली भी पीस सकते हैं करें चला के इसको भी अच्छे से थोड़ा गल देंगे तो देखिए ऐसे ही ज़ाए हिसको ठीटें गलने देंगे तो देखिए ऐसे ही चला के थोड़ा इसको और गलने देंगे अब अगर आप ऐसे भूजना नहीं चाहते हैं तो पालक को पानी में बॉइल करके थोड़ा पका के ले लेंगे और धनिया ऐसे कच्छे ही पिसके फिर मसाला फ्राइब हो जाएगा उसमें हो जाता है तो ऐसे भ हुआ तो देखिए पानी सूप गया है इतना है इसको नो बूनेंगे अब इसको बन गैस का फ्लेम बन करेंगे और ठंडा हो नहीं देंगे फिर इसको मिक्सर में डालके पिस देगे को कि तो देखिए यह ठंडा हो गया है अब एधि तेज प्रता जो है अगर आप चाहें तो पीस लिजए यह नहीं तो इसए निकाल दिजए और शेक ओंू लोग से कि Mixer के बड़तन के निकाल लेंगे जी तो लेकिराय को सब नीकाल लिया है अब इसका फीस लेंगे उना जेकर के जाक हैं निकाल लिएार तो हम लोग को पीस जुथ यह से तीन, छे से साथ चम्मच, दही डाल देंगे और इसको भी पीशेंगे, इसको लगा तार चलाके मत पीछेगा, रुक रुक के पीशेगा, तो आईए देखते हैं, तो देखिए, अच्छे से ये पीश के एगदम त्यार हो गया है, बस ग्रेवियों मारे त्यार है, चलिए, अ तो देखिए, गैस पे कड़ाई रखी थिमने और उसमे तेल डाल दिया था, वो अच्छे से गरम हो गया है, इसमें हम लोग थोड़ा जीरा डालेंगे, और ये तडलते आएगा, फिर इसमें हम लोग अपना मसाला डालेंगे, तो अच्छे से भूनने देंगे, इसको रख बीच बीच में चलाके देख लेंगे, तो आईए देखते हैं, देखिए, अच्छे से गख रहिए इसको बीच बीच में, चलाते रहेंगे और अच्छे से बूनने देखे маш выступ, देखिए, अच्छा सा सा प्यारा साया है, बस दखी, ऑड़ी धाल गऄ हो खटी नहरे, ताजी तो आइए देखते हैं मसाला अपना अच्छे से यह पक रहा है अब इसमें हम लोग थोड़े सूखे मसाले डाल देंगे तो यह लाल मिर्ची तीखा आप अपने हिसाप से कम ज़्यादा रख सकते हैं क्योंकि हम लोग ने उसमें भी दो हरी मिर्ची डाली थी और यह एक शमत धनिया जीरा पाउडर और हल्दी यह भी इसी के साथ अच्छे से भून जाएगा और हल्दी और मिर्ची से कलर और भी अच्छा हो जाएगा तो अईसे ही थोड़ा मसाला उड़ेगा तो ढखकतर ही हुजिए अधर दीजे और भूनने दीजे तो आईए देखते हैं तो देखे ग्रेवी हमारी त्यार है अब इसमें थोड़ा सा कसूरी मेती यह भून के हमने हास से बारिक कल लिया था इसका पाउडर डाल देंगे और नमक हमने टेस्ट किया था हमने मसाले में नमक डाला था तो मारा नमक परफेक्ट है तो हम नमक नहीं डालेंगे और यह पनीर जो हमने बून के गरम अच्छी दाल देंगे अगर आप चाहते इसमें तो थोड़ी सी मलाई डाल सकते हैं घर की हो तो घर की ना हो तो बस इसको एक से दो मिनट और पकने देंगे जैसे पनीर में अवारा मसाला अच्छे से तो आए देखते हैं और यह देखिए अच्छे से पक गया है बस अवनों गैस का फ्लेम बंद कर देंगे तो देखिए तयार है अपनी हैद्रावादी पनीर बस इसको उसलों एक प्लेट में निकाल देंगे तो देखिए एक प्लेट एसको मनेने निकाल लिया है आप इसमें हम लोग नहीं थोड़ा सा देखिमेंश यह प्री रखा था इसको हलका सा ईसे ग्रेट कर देंगे यह सुन्दर दिखेगा अलका सा ऐसे और यह देखिए हमने तोड़े से तेल में यह लाल मिर्ची एसे चली व्वव डाल किया था इसको ऊपा से ऐसे हलका सा डाल देंगे तो तो देखिए बन के त्यार है हमारी हैदराबादी पनीर हैदराबादी तो अगर पसंद आए तो कमेंट जरूर कीजिए और बताईए कि आपको यह रेसिपी कैसी लगी और बनाईए बिल्कुल होटल के जैसे टेस्ट आता है और बहुत कम समय में बन जाता है तो बनाईए और पसंद आए तो कमेंट कीजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए बेल बटन जरूर दबाईए और एक बार बनाके टेस्ट जरूर कीजिए थैंक्यू